धौलपुर जिले के सदर थाना इलाके की पचगांव पुलिस चौकी से महज 500 मीटर दूर नेशनल हाईवे 123 पर एक अंग्रेजी शराब की दुकान ने को चोरों ने निशाना बनाया। चोरों ने पुलिस की रात्रि गश्त व्यवस्था को ठेंगा दिखाते हुए दुकान की दीवार में सेंध लगाकर शराब के 22 कार्टन प्राप्त कर लिए, पार कर लिए। दुकान मालिक ने सदर पुलिस थाने में चोरी का मामला दर्ज करवाया है। जानकारी के अनुसार दुकान मालिक को चोरी का पता तब लगा जब वह सुबह दुकान पर पहुंचा। ताले टूटे देख और दीवार में सेंध लगी देख चोरी का अंदेशा हुआ। जब दुकान खोली तो दुकान में से शराब के 22 कार्टन गायब मिले, जिनकी कीमत करीब दो लाख अठारह हजार रुपए बताई गई है। वहीं दूसरी चोरी सदर थाना इलाके के अलेपुरा गांव में हुई, जहां से अज्ञात चोरों ने सोने चांदी के आभूषण सहित नकदी पर हाथ साफ कर दिया। फिलहाल पुलिस घटना को लेकर जांच में जुट गई है। जिले में लगातार हो रही चोरियों से आमजन में पुलिस की रात्रि गश्त व्यवस्था और कार्यशैली को लेकर आक्रोश बना हुआ है।